हेलो एवरीवन, मैं राहुल सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं Step Up Academy में, where you can learn today and lead tomorrow. आज के इस वीडियो में हम क्या सीखने वाले हैं? आज हम class 10th civics का फर्स्ट चैप्टर power sharing पढ़ने वाले हैं। इस चैप्टर में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि power sharing की जरूरत क्यों होती है, और स्पेसिफिकली हम दो डेमोक्रेसीज की बात करेंगे, श्रीलंका एंड बेल्जियम। और इन दोनों स्टोरीज के थ्रू हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि power sharing की जरूरत क्यों है। इसके बाद हम power sharing के रीजंस पढ़ेंगे कि वो क्या-क्या रीजंस है जिनके कारण पावर शेयर होनी चाहिए, और different forms of power sharing क्या-क्या होते हैं, किन-किन तरीकों से पावर शेयर की जा सकती है। तो आइए शुरुआत करते हैं हम डेमोक्रेसी में पावर से, कि डेमोक्रेसी में हम ये जानते हैं कि पावर किसी एक ऑर्गन के पास नहीं होती है, है ना। हम जानते हैं ऑर्गन्स ऑफ द गवर्नमेंट क्या होते हैं। Organs of the government, legislative जिसका काम है लॉ बनाना, एग्जीक्यूटिव जिसका काम है लॉ को एग्जीक्यूट करना और कंट्री को गवर्न करना, एंड जुडिशरी जिसका काम है कि डिस्प्यूट अराइज हो तो उसको रिजॉल्व करना है और ये देखना है कि कॉन्स्टिट्यूशन ठीक से फॉलो किया जा रहा है कि नहीं। तो ये जो तीनों ऑर्गन्स हैं गवर्नमेंट के, हम पर्टिकुलरली डेमोक्रेसीज की बात कर रहे हैं, है ना, क्योंकि डेमोक्रेसीज में power sharing की हम बात कर रहे हैं। यहां पर हम ये जानते हैं डेमोक्रेसी में पावर किसी एक ऑर्गन के पास नहीं होती है, ये पावर का एक इंटेलिजेंट शेयरिंग होता है लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी के बीच में। तो डेमोक्रेसीज में इस power sharing के कॉन्सेप्ट को कैसे डिफरेंटली डील किया जाता है, ये हम समझेंगे बेल्जियम और श्रीलंका की स्टोरी से, क्योंकि हर एक डेमोक्रेसी power sharing को डिफरेंट तरीके से डील करती है, डिफरेंट तरीके से हैंडल करती है। तो कैसे श्रीलंका ने power sharing के कॉन्सेप्ट को हैंडल किया, कैसे बेल्जियम ने हैंडल किया, पहले हम इन दोनों की स्टोरीज पर समझते हैं कि ये दोनों कंट्रीज हैं कहाँ, इनका एथनिक कंपोजिशन क्या है, एथनिक कंपोजिशन क्या होता है, उसके बाद हम power sharing पर वापस आएंगे। शुरुआत करते हैं बेल्जियम की स्टोरी से। बेल्जियम एक बहुत ही छोटी सी कंट्री है यूरोप में। अब इस कंट्री की नेबरिंग कंट्रीज देखते हैं, है ना। नेबरिंग कंट्रीज में हम देखेंगे कि यहां पर नॉर्थ में है नीदरलैंड्स, ठीक है, ईस्ट में है फ्रांस, सॉरी वेस्ट में है फ्रांस, ईस्ट में है जर्मनी, और ये एक छोटी सी कंट्री है यहां पर साउथ में लग्जमबर्ग, ठीक। तो बेल्जियम एक बहुत ही छोटी कंट्री है। इसको यदि हम एरिया और पॉपुलेशन को कंपेयर करें तो बेल्जियम का एरिया लगभग हरियाणा जितना है, हरियाणा से कम ही होगा, और इसकी पॉपुलेशन हरियाणा से लगभग आधी है। तो इससे हमें ये समझ में आ रहा है कि ये कितनी छोटी सी एक कंट्री है।
ठीक, तो इसका हमें लोकेशन पता चल गया कि बेल्जियम कहां पर है, यूरोप में है, बहुत छोटी सी कंट्री है जिसका एरिया हरियाणा से कम है और पॉपुलेशन भी लगभग हरियाणा से आधी है। नेबरिंग कंट्रीज हैं France, Netherlands, Germany and Luxembourg. और यहाँ का जो एथनिक कंपोजिशन है इस स्मॉल कंट्री का, ये बहुत कॉम्प्लेक्स है। लेकिन एथनिक कंपोजिशन समझने से पहले जरा हम ये एथनिक वर्ड क्या होता है पहले हम इसको समझते हैं कि एथनिक का मीनिंग क्या होता है। एथनिक मतलब होता है एक सोशल ग्रुप, या ऐसा कह सकते हैं कि बहुत सारे जो डिफरेंट डिफरेंट सोशल ग्रुप्स हैं उनका जो कंपोजिशन है उसको कंबाइनली हम क्या कह देते हैं, एथनिक कंपोजिशन, है ना। तो एथनिक मतलब क्या होता है, एक सोशल ग्रुप जो किसी शेयर्ड कल्चर के बेसिस पर बनाया गया हो, है ना। तो इसमें सबसे पहला पॉइंट हमें क्या मिल जाता है, a social division based on shared culture. ठीक, अब लेकिन ये शेयर्ड कल्चर के बेसिस पर सोशल डिवीजन है, सोसाइटी डिवाइडेड है। मैंने बताया भाई, एक सोशल ग्रुप, दूसरा सोशल ग्रुप, तीसरा सोशल ग्रुप, इन सबको मिलाकर हमने बोल दिया एथनिक कंपोजिशन। हम एक सोशल ग्रुप को एक एथनिक ग्रुप कह सकते हैं। ठीक, तो यहां पर ये जो एथनिक ग्रुप्स हैं ये किस चीज में बिलीव करते हैं, they believe in their common descent. Descent ये डिसेंडेंट्स वाला डिसेंट है, कॉमन डिसेंट यानी हम बात कर रहे हैं यहां पर ओरिजिन की। वो अपने कॉमन ओरिजिन में बिलीव करते हैं, किस चीज के बेसिस पर, या तो फिजिकल टाइप के बेसिस पर, या कल्चर के बेसिस पर, या दोनों के बेसिस पर। तो एथनिक में दूसरा जो इसकी डेफिनेशन में दूसरा पॉइंट आ जाता है वो क्या है कि इसमें लोग किस चीज में बिलीव करते हैं, they believe in their common descent या ओरिजिन। ठीक है, किस चीज के बेसिस पर, सिमिलरिटीज इन फिजिकल टाइप और कल्चर और बोथ। ठीक, और इस एथनिक का एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जरूरी नहीं है कि एक एथनिक ग्रुप को बिलोंग करने वाले लोग एक रिलीजन को फॉलो करते हों या एक ही नेशनैलिटी के हों। एक रिलीजन को हो सकता है कि वो एक अलग रिलीजन को फॉलो कर रहे हैं और अलग नेशनैलिटी के हैं, है ना। तो थर्ड पॉइंट क्या मिल जाता है, ये जरूरी नहीं है कि उनका रिलीजन या नेशनैलिटी हमेशा एक हो। They can belong to different nations, different religions, but उसके बावजूद भी हो सकता है कि वो एक ही एथनिक ग्रुप के मेंबर्स हों। जैसे कि हम एग्जाम्पल ले लेते हैं, हमने नाइन्थ क्लास में नाजिज्म के बारे में पढ़ा है और हम जानते हैं कि जर्मनी में आर्यंस रहते थे और इंडिया में भी आर्यंस रहते थे, तो आर्यन एक एथनिक ग्रुप है।
हमने हमारे शेयर्ड कल्चर के बेसिस पर और शेयर्ड जो हमारे जो फिजिकल टाइप है उसके बेसिस पर हमने बोला कि आर्यंस वहाँ भी हैं, आर्यंस यहाँ भी हैं, तो एक एथनिक ग्रुप है, है ना। उनका रिलीजन लेकिन अलग-अलग है, वहाँ पर क्रिश्चियंस थे और इंडिया में हिंदूज थे, है ना। तो डिफरेंट रिलीजन हो सकता है, डिफरेंट नेशनैलिटी हो सकती है, ठीक। तो अब हम वापस से आते हैं बेल्जियम के एथनिक कंपोजिशन पर। अब देखो एथनिक कंपोजिशन कई चीजों के बेसिस पर हो सकता है, लेकिन जब हम बेल्जियम और श्रीलंका में एथनिक कंपोजिशन देखेंगे तो यहां पर हम किस चीज के बेसिस पर एथनिक कंपोजिशन देख रहे हैं? लैंग्वेज, लिंग्विस्टिक बेसिस पर। तो बेल्जियम में हम देख रहे हैं तीन डिफरेंट लैंग्वेज बोलने वाले ग्रुप रहते हैं। कौन-कौन सी तीन डिफरेंट लैंग्वेज बोल रहे हैं? डच, फ्रेंच एंड जर्मन, ठीक है। अब देखो इनको याद करने का तरीका, या तो हम इस तरीके से थ्योरी याद कर सकते हैं या फिर हम इसको एक टेबलिक फॉर्म में याद कर सकते हैं बहुत आसानी से, ठीक। देखिएगा कितनी आसानी से याद हो जाएगा। यहां पर हम दो जगहों के लिए देखेंगे, एक बेल्जियम और एक बेल्जियम की जो कैपिटल है ब्रुसेल्स, ठीक है। अब देखो सबसे पहले हम बात करते हैं डच की। बेल्जियम में ये जो हमें हिस्सा नजर आ रहा है, ये वाला हिस्सा जो है इसे कहते हैं फ्लैमिश रीजन, और यहां पर रहते हैं डच स्पीकिंग पॉपुलेशन, क्योंकि हम जानते हैं नॉर्थ, नॉर्थ पर कौन सा एक, अ, नेबरिंग कंट्री है, नीदरलैंड्स, और नीदरलैंड्स के लोग क्या बोलते हैं, डच भाषा बोलते हैं, है ना। तो यहां पर 59% पॉपुलेशन जो है बेल्जियम की वो डच लैंग्वेज में बात करती है। अब ये जो हमें दूसरा रीजन नजर आ रहा है ये क्या है, वेलोनिया रीजन है। ये फ्रांस के नेबरिंग स्टेट, इसकी जो नेबरिंग कंट्री है वो क्या है, फ्रांस है। तो ये जो वेलोनिया रीजन है यहां पर जो पॉपुलेशन है 40% पॉपुलेशन क्या बोल रही है, फ्रेंच लैंग्वेज। बचा कितना, सिर्फ 1%। ये 1% क्या बोलते हैं, जर्मन लैंग्वेज, ठीक है। अब देखो कितनी आसानी से याद हो गया, यहां पर हमको लिखना पड़ रहा है पूरा कि 59% जो है वो फ्लैमिश रीजन में रहते हैं और डच लैंग्वेज बोलते हैं, 40% जो है वो वलोनिया रीजन में रहते हैं और फ्रेंच बोलते हैं, रिमेनिंग जो 1% है वो क्या बोलते हैं, जर्मन लैंग्वेज बोलते हैं, ठीक है। अब यही चीज हम कैपिटल की बात करें, कैपिटल में ये उल्टा हो जाता है। पूरी कंट्री में हम देख रहे हैं डच मेजोरिटी में है और फ्रेंच माइनॉरिटी में है, लेकिन कैपिटल में क्या है, डच माइनॉरिटी में है। कैपिटल में सिर्फ 20% लोग डच लैंग्वेज में बात करते हैं, जबकि 80% लोग जो हैं वो फ्रेंच लैंग्वेज में बात करते हैं। ठीक, तो ये बेल्जियम का एथनिक कंपोजिशन है। बहुत आसानी से इस तरीके से याद किया जा सकता है। ठीक है, थ्योरी में कैसे लिखना है हमने वो भी सीख लिया और याद कैसे करना है वो भी सीख लिया। आपको रीजन्स का नाम याद रखना है कि ये कौन सा रीजन है, फ्लेमिश रीजन है। ये कौन सा रीजन है, ये वलोनिया रीजन है। और ये हमें जो अलग से एक नजर आ रहा है ये ब्रसेल्स है। और ये जो रिमेनिंग पार्ट है यहाँ का, ये कौन सी भाषा बोलने वाले रहते हैं यहाँ पर, जर्मन भाषा बोलने वाले लोग रहते हैं। ठीक, ये बेल्जियम का एथनिक कंपोजिशन है। लेकिन अब बेल्जियम में क्या हुआ, ध्यान से सुनिएगा भाई। बेल्जियम में ये जो डच और फ्रेंच लोग हैं ना, इनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट बढ़ने लगे। क्यों बढ़ने लगे इनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट? क्योंकि फ्रेंच लोग जो थे वो रिलेटिवली रिच और पावरफुल थे और इनको एजुकेशन और इकोनॉमिक डेवलपमेंट के बेनिफिट्स पहले मिल गए थे। लेकिन जो डच कम्युनिटी है वो इस चीज से नाराज थी कि डच लोग इतने रिच और पावरफुल नहीं हैं और इनको इकोनॉमिक डेवलपमेंट और एजुकेशन का फायदा जो है वो बहुत बाद में मिला। So this became the reason for the tension between these two groups. क्या था reason? Dutch people resented that French are rich and powerful and they got the benefits of the economic development and education much later than the French community. ठीक है, so this became the reason for tension between these two groups. कब हुई ये टेंशन? 1950s and 1960s में। ठीक है, अब देखो यहां से हमें ना एक स्पेशल प्रॉब्लम नजर आ रही है ब्रसेल्स में। जब पूरी कंट्री में डच मेजॉरिटी में है लेकिन कैपिटल सिटी में देखा जाए तो डच माइनॉरिटी में है, तो हम ये कह सकते हैं कि ये जो ब्रसेल्स है ये एक स्पेशल केस है। क्या स्पेशल केस है, क्या स्पेशल प्रॉब्लम प्रेजेंट कर रहा है कि Dutch speaking community constituted majority in the country but minority in the capital. तो ये एक स्पेशल प्रॉब्लम है, यहां से क्वेश्चन फ्रेम हो सकते हैं अब आपको बहुत सारे। आपको पूछा जा सकता है कि बेल्जियम की नेबरिंग कंट्रीज के नाम बताइए, बेल्जियम का एथनिक कंपोजिशन बताइए, एथनिक वर्ड को डिफाइन कीजिए, और साथ में ब्रुसेल्स में क्या स्पेशल था, क्या स्पेशल प्रॉब्लम थी, है ना, स्पेशल नहीं कहेंगे, special problem, what was the special problem presented by Brussels, ठीक, and what was the reason for conflict between French and Dutch speaking community during 1950s and 1960s। तो ये इतने सारे हमको यहां पर क्वेश्चंस फ्रेम हो सकते हैं। ठीक है, ये तो हो गई बेल्जियम की स्टोरी। अब हम आते हैं श्रीलंका की स्टोरी पर। श्रीलंका हम जानते हैं हमारी नेबरिंग कंट्री है, काफी पास में है ना हमारे, बिल्कुल ठीक है ना। तो ये श्रीलंका जो है एशिया में हम जानते हैं इंडिया का एक सी नेबर है।
अब यहाँ पर आप देखो तो ये भी अपने हरियाणा के बराबर ही है और पॉपुलेशन भी लगभग हरियाणा के बराबर है, लगभग दो करोड़ के आसपास इनकी पॉपुलेशन है श्रीलंका की। एक आइलैंड नेशन है और तमिलनाडु के काफी पास है, है ना। तमिलनाडु का कोस्ट जो है, सदर्न कोस्ट, यहाँ से हम देख रहे हैं तमिलनाडु से बिल्कुल पास में है ये, ठीक है ना। तो श्रीलंका जो है इसकी पॉपुलेशन लगभग दो करोड़ है और लगभग सेम एरिया है जितना हरियाणा का है। हरियाणा की पॉपुलेशन और एरिया इसको हमने कंपेयर किया है इंडिया से ताकि हम समझ सकें कि हम कितनी बड़ी कंट्रीज की बात कर रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हमको देखना है एथनिक कंपोजिशन, तो देखो भाई यहाँ पर भी दो लिंग्विस्टिक ग्रुप्स हैं, एक सिन्हलीज स्पीकिंग और एक तमिल स्पीकिंग, दो ग्रुप हैं। सिन्हला स्पीकर्स का नंबर कितना है टोटल पॉपुलेशन में 74%, ठीक है। और यहाँ पर जो तमिल्स हैं उनका है 18%, ठीक है। टोटल पॉपुलेशन में इनका परसेंटेज हम बता रहे हैं, ठीक है ना, कि श्रीलंका की जो टोटल पॉपुलेशन है उसमें 74% सिन्हलीज लैंग्वेज में बात करने वाले लोग हैं और 18% तमिल लैंग्वेज में बात करने वाले लोग हैं, ठीक है। अब इस तमिल्स में भी दो सब ग्रुप्स हैं। कौन से दो सब ग्रुप्स हैं? एक जिनके फोर फादर्स इंडिया से श्रीलंका माइग्रेट हुए और दूसरे वहाँ के जो ओरिजिनल नेटिव्स हैं वो, है ना। तो यहाँ पर हमने इनको नाम दे दिए, है ना। नेटिव जो हैं, तमिल नेटिव्स जो हैं, उनको क्या कह रहे हैं? श्रीलंकन तमिल्स, ठीक है। और जो बचे हुए पाँच परसेंट हैं, इनके फोर फादर्स, इनके पूर्वज इंडिया से वहाँ सेटल हुए, इसलिए इनको क्या बोला? इंडियन तमिल्स, ठीक। अब यहाँ पर ये कहाँ कंसंट्रेटेड हैं, इसको मैप को देखेंगे तो आपको पता चलेगा कंट्री के नॉर्दर्न पार्ट में और कंट्री के ईस्टर्न पार्ट में। ये हिस्सा है जहाँ पर ये तमिल्स जो हैं वो कंसंट्रेटेड हैं, ठीक। यहाँ पर हमें नजर आ रहा है ये Sinhalese speaking, Tamil speaking, Indian Tamils and Muslims, ठीक है। तो ये इंडियन तमिल्स यहाँ पर हैं, बट मेजॉरिटी जो तमिल्स की है वो कंट्री के नॉर्दर्न और ईस्टर्न पार्ट में है, ठीक। क्लियर है ये चीज? अब ध्यान से सुनिएगा भाई, यहां पर थोड़ा सा क्लासिफिकेशन और है। यहां पर हम उनका रिलीजन भी बता रहे हैं कि सिन्हलीज जो हैं वो उनका मेनली रिलीजन क्या है? बुद्धिज्म, ठीक है। तमिल्स क्या कर, तमिल्स का मेन रिलीजन क्या है? या तो वो हिंदू हैं या मुस्लिम हैं। टोटल पॉपुलेशन में से सात परसेंट ऐसे लोग हैं जो क्रिश्चियंस हैं और ये तमिल भी जानते हैं और सिन्हला लैंग्वेज भी बोलना जानते हैं। अब देखो कितना सारा थ्योरी हो गया। इसको भी हम चाहें तो एक टेबलिक फॉर्म में हम समझ सकते हैं। हम यहाँ पर भी बात कर सकते हैं कि हम एक सिन्हला बना लें एक तमिल बना लें, इनका पहले परसेंटेज लिख लेंगे कि 74% कौन है, तमिल, सॉरी सिन्हलीज हैं, 18% तमिल्स हैं, इसमें भी 13% जो है वो श्रीलंकन तमिल्स हैं और 5% इंडियन तमिल्स हैं। इनके रिलीजन की बात कर लेते हैं। यदि रिलीजन देखेंगे तो सिन्हलीज लैंग्वेज में, में वो बात करने वाले जो लोग हैं उनका मेन रिलीजन है बुद्धिज्म। तमिल्स या तो हिंदू हैं या फिर मुस्लिम्स हैं, ठीक है। बचे हुए जो लोग हैं उनमें से 7% लोग जो हैं वो क्रिश्चियंस हैं, ठीक है। और ये तमिल लैंग्वेज भी जानते हैं और सिन्हलीज भी जानते हैं, लेकिन अभी भी देखो 100% नहीं हुआ, कितना बच गया अभी भी आप देखेंगे 1% इसमें रह गया है, है ना। अब ये जो बचे हुए 1% है ना, ये अदर्स की कैटेगरी में अपन डाल सकते हैं। मतलब ये कौन अलग-अलग लैंग्वेज बोलते हैं, इनके रिलीजन भी अलग-अलग हो सकते हैं, ठीक है। तो ये टोटल कॉम्पोजिशन हो गया, एथनिक कॉम्पोजिशन हो गया श्रीलंका का, जो हमने इतनी सारी थ्योरी पढ़ी उसको हम इतना शॉर्ट में इस टेबल के थ्रू याद कर सकते हैं, ठीक। तो ये श्रीलंका का एथनिक कंपोजिशन हो गया, ठीक। अब यहां पर हमने देखा दोनों जगहों पर एथनिक कंपोजिशन में कि कोई एक ग्रुप जो है वो मेजॉरिटी में है। तो हमारा क्वेश्चन ये है कि जब एक ग्रुप मेजॉरिटी में है तो इन कंट्रीज में क्या हो सकता है, क्या कंडीशंस क्रिएट हो सकती हैं। तो पहले हम बात करते हैं बेल्जियम की। बेल्जियम में कौन सी कम्युनिटी है मेजॉरिटी में? डच स्पीकिंग कम्युनिटी है मेजॉरिटी में, और ये क्या कर सकती है, अपनी will impose कर सकती है किसके ऊपर, बाकी के जो जर्मन स्पीकिंग और फ्रेंच स्पीकिंग पॉपुलेशन है उसके ऊपर। लेकिन इससे क्या होगा, इससे कॉन्फ्लिक्ट और ज्यादा बढ़ जाएगा। क्या हुआ देखेंगे। फिर श्रीलंका की बात करते हैं। श्रीलंका में तो सिन्हलीज कम्युनिटी और ज्यादा मेजॉरिटी में है और डेफिनेटली ये अपनी will impose कर सकते हैं पूरी कंट्री के ऊपर। तो यहां पर भी क्या हो सकता है, कॉन्फ्लिक्ट बहुत ज्यादा हो सकता है। अब इन दोनों कंट्रीज में हुआ क्या, हमारा अगला क्वेश्चन यहीं से स्टार्ट होता है, what happened in both these countries. ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं श्रीलंका की, कि श्रीलंका में क्या हुआ। श्रीलंका में हुआ मेजॉरिटेरियनिज्म। लेकिन जैसे ही हमने ये बोला मेजॉरिटेरियनिज्म इन श्रीलंका, तो क्वेश्चन क्या आता है, व्हाट इज मेजॉरिटेरियनिज्म? क्या होता है मेजॉरिटेरियनिज्म? मेजॉरिटेरियनिज्म का मतलब है कि एक कंट्री में रहने वाली मेजॉरिटी कम्युनिटी ये सोचने लगती है कि वो जैसे चाहे वैसे कंट्री पर अपना रूल एस्टैब्लिश कर सकती है।
जिस तरीके से चाहे वैसे रूल कर सकते हैं और इसमें उनको माइनॉरिटी के इंटरेस्ट का ध्यान रखने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो एक तरीके से देखा जाए तो ये क्या है, सोच है ना एक, है ना। तो इसकी डेफिनेशन में भी हम देखें क्या है, ये एक बिलीफ, ये कीवर्ड्स हैं, ये ध्यान रखिएगा। क्या है ये, एक बिलीफ है। तो majoritarianism, majoritarianism is a belief in which क्या कहते हैं, majority community should be able to rule, majority community should be able to rule a country in whichever way it wants, जैसे चाहे वैसे रूल करें, by disregarding the wishes and needs of the minority. मतलब श्रीलंका में क्या हुआ, मेजॉरिटी कम्युनिटी यानी सिन्हलीज कम्युनिटी ने तमिल्स की नीड्स और उनके जो भी विशेस थे उन पर कोई भी ध्यान नहीं दिया और वो जैसे चाहे वैसे कंट्री को रूल कर रहे थे। अब क्वेश्चन ये आता है कि किस तरीके से मेजॉरिटेरियनिज्म फॉलो किया गया, how majoritarianism was practised in Sri Lanka. तो आइए ये देखते हैं कि कैसे प्रैक्टिस किया गया। ठीक, सबसे पहले इन्होंने क्या किया, 1956 में, है ना, याद रखिएगा भाई कि जो श्रीलंका है उसको फ्रीडम मिला था 1948 में, यानी इंडिया की आज़ादी के एक साल बाद। यहां पर भी कॉन्स्टिट्यूशन बना, कॉन्स्टिट्यूशन में यह डिसाइड हुआ कि श्रीलंका भी एक डेमोक्रेसी होगा, और यहां पर जो कॉन्स्टिट्यूशन बना उसमें चेंजेस किए गए, एक एक्ट भी लाया गया उस, है ना, कॉन्स्टिट्यूशन में भी चेंजेस किए गए और अलग से भी एक्ट्स बनाए गए। तो अभी हम बात कर रहे हैं एक्ट की, कि 1956 में एक एक्ट बनाया गया और उस एक्ट के थ्रू क्या किया गया, Sinhala language was recognized as the only official language of Sri Lanka. Only official language. अब यहीं से कॉन्फ्लिक्ट स्टार्ट होता है। ऑफिशियल लैंग्वेज का मतलब क्या है, जिसमें सारा ऑफिस वर्क होगा, सरकार जिस लैंग्वेज में काम करेगी। अब ये कह रहे हैं कि सिर्फ सिन्हला लैंग्वेज में काम करेगी सरकार, तो समस्या तो होगी, तमिल्स को कुछ समझ ही नहीं आएगा। यहीं से कॉन्फ्लिक्ट चालू हो गया। 1956 में श्रीलंका में जो, अ, सिन्हलीज गवर्नमेंट है, देखो सिन्हलीज ही बनेगी, क्यों, मेजॉरिटी में है तो डेफिनेटली सिन्हलीज गवर्नमेंट ही फॉर्म होगी। तो ये जो सिन्हलीज गवर्नमेंट है उसने 1956 में एक एक्ट पास कर दिया और इस एक्ट के थ्रू उन्होंने सिन्हलीज लैंग्वेज को श्रीलंका की ओनली ऑफिशियल लैंग्वेज डिक्लेयर कर दिया। ठीक, प्रॉब्लम स्टार्ट हुई। दूसरी चीज क्या करी गवर्नमेंट ने, प्रेफरेंशियल पॉलिसीज अडॉप्ट करी। किस चीज में प्रेफरेंशियल पॉलिसीज अडॉप्ट कर रहे हैं, government jobs and university post. माने यदि गवर्नमेंट जॉब के लिए इंटरव्यू हो रहे हैं तो उसमें प्रेफरेंस किसको दिया जाएगा, सिन्हलीज पर्सन को, ना कि तमिल को।
मतलब यदि एक पोस्ट है तो उस एक पोस्ट पर सिन्हलीज पर्सन को जॉब मिलने के चांसेस ज्यादा हैं, तमिल को जॉब मिलने के चांसेस कम हैं, है ना। क्यों? क्योंकि प्रेफरेंशियल पॉलिसीज फॉलो की जा रही हैं। ठीक, इसके अलावा एक और चीज क्या की गई, नया कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया और इस नए कॉन्स्टिट्यूशन में क्या कह रहे हैं कि बुद्धिज्म को प्रोटेक्ट करना और फॉस्टर करना यानी प्रमोट करना, है ना। तो बुद्धिज्म को प्रोटेक्ट करना और प्रमोट करना ये किसकी जिम्मेदारी है? गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है। तो समस्या तो हो गई भाई, देखो, क्योंकि तमिल्स जो हैं वो या तो हिंदू हैं या मुस्लिम हैं, बुद्धिस्ट नहीं है। तो इस तरीके से मेजॉरिटेरियनिज्म फॉलो किया जा रहा था श्रीलंका में। ठीक, तो ये आपको यदि क्वेश्चन आता है how majoritarianism was practised, तो उसमें हम इस तरीके से आंसर लिखेंगे। लेकिन क्वेश्चन ये आता है, जब श्रीलंका में जो सिन्हलीज गवर्नमेंट है वो मेजॉरिटेरियनिज्म प्रैक्टिस कर रही थी तो तमिल्स कैसा फील कर रहे थे, उनकी फीलिंग्स के बारे में भी हमको बताना है। कैसा फील कर रहे थे भाई वो? एलाइनेटेड फील कर रहे थे। एलाइनेशन का मतलब क्या है? अलग टाइप का, आइसोलेटेड फील कर रहे हैं। उनको लग रहा है कि ये उनको उनकी ही कंट्री में अलग कर दिया गया है ना। So how Tamils were feeling, they were feeling alienated, feeling of alienation थी। ठीक है, इसके अलावा उनको ये लग रहा था कि कोई भी जो पॉलिटिकल पार्टी है, पॉलिटिकल पार्टीज जो बुद्धिस्ट हैं और सिन्हलीज हैं, है ना, तो बुद्धिस्ट सिन्हलीज पॉलिटिकल पार्टीज या लीडर्स जो हैं, इनको ऐसा लग रहा था they are not sensitive towards their language and culture, है ना। इनको क्या लग रहा था, none of the Buddhist Sinhalese political party और leader are sensitive towards their language and their culture. इनके लिए कुछ कर ही नहीं रहे तो डेफिनेटली ये फील करेंगे। और क्या लग रहा था इनको, इनको ये लग रहा था कि इनको पॉलिटिकल राइट्स नहीं मिल रहे हैं, है ना। They were thinking that they denied them equal political rights. ठीक, और अपॉर्चुनिटीज भी नहीं है, है ना, इक्वल अपॉर्चुनिटीज नहीं। हमने अभी देखा कि प्रेफरेंशियल पॉलिसीज थी यूनिवर्सिटी जॉब्स में, गवर्नमेंट जॉब्स में, किसको प्रेफरेंस दिया जाता, सिन्हलीज को प्रेफरेंस दिया जा रहा था। तो तमिल क्या फील कर रहे थे कि दे आर डिस्क्रिमिनेटेड. किस चीज में डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, इन गेटिंग गवर्नमेंट जॉब्स या अदर अपॉर्चुनिटीज। ठीक, and their interests are ignored, ये भी इनकी फीलिंग थी। तो यदि पाँच मार्क्स में भी क्वेश्चन आ गया तो हमारे पास पाँच पॉइंट्स हैं ये लिखने के लिए कि तमिल्स कैसा फील कर रहे थे, अलाइनेटेड फील कर रहे थे, उनको लग रहा था कि कोई भी सिन्हलीज या बुद्धिस्ट पॉलिटिकल पार्टी जो है उनकी लैंग्वेज और कल्चर के लिए सेंसिटिव नहीं है, उनको लग रहा था कि उनको इक्वल पॉलिटिकल राइट्स नहीं मिल रहे हैं, उनको लग रहा था कि उनको जॉब्स में और अदर जो, अ, यूनिवर्सिटी पोस्ट हैं उनमें इक्वल अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही है, और उनको लग रहा था कि उनके इंटरेस्ट को इग्नोर किया जा रहा है।
ठीक, तो ये तमिल्स की फीलिंग है और कंडीशन अच्छी नहीं है, तो फिर ये कुछ तो करेंगे भाई अपनी कंडीशन इंप्रूव करने के लिए। तो इन्होंने अपनी कंडीशन इंप्रूव करने के लिए क्या किया, इन्होंने पॉलिटिकल पार्टीज फॉर्म करी। क्वेश्चन क्या है, what did they do, what they did to improve their condition, है ना। तो क्या कंडीशन इंप्रूव करने के लिए किया, लॉन्च पार्टीज एंड स्ट्रगल्स। ठीक है, अब कैसे ये पार्टीज और स्ट्रगल्स, अब देखना भाई, अब इनमें इनकी डिमांड्स होंगी। तो क्वेश्चन ये आता है कि इनकी डिमांड्स क्या थी। तो अगला क्वेश्चन आ गया भाई, व्हाट वर देयर डिमांड्स। तो डिमांड्स क्या हैं, अब हम डिमांड्स पर आ जाते हैं। इनकी तीन मेन डिमांड्स थी। कौन सी तीन डिमांड्स हैं? सबसे पहली लैंग्वेज, क्योंकि उनको समझ में तो आना चाहिए कि सरकार क्या कर रही है, है ना। तो सबसे पहली डिमांड क्या थी, Tamil should be also recognised as the official language of the country, है ना। तमिल्स को भी श्रीलंका, तमिल लैंग्वेज को भी श्रीलंका की ऑफिशियल लैंग्वेज रिकॉग्नाइज किया जाए ताकि उनको समझ में तो आए कि सरकार क्या कर रही है। ठीक है, तो Tamil should be recognised as the official language, ये उनकी पहली डिमांड थी। दूसरा, रीजनल ऑटोनॉमी। रीजनल ऑटोनॉमी का मतलब क्या है भाई, हम जानते हैं कि नॉर्दर्न और ईस्टर्न पार्ट में श्रीलंका में तमिल्स डोमिनेटेड थे, डोमिनेट कर रहे थे, वहां पर रह रहे थे। तो ये कहना चाह रहे हैं कि जो श्रीलंका का नॉर्दर्न और ईस्टर्न पार्ट है वहां पर गवर्नमेंट ऑटोनॉमी दे दे, यानी सेल्फ रूल दे दे। जैसे इंडिया में हम देखते हैं ना कि हर एक स्टेट जो है वो ऑटोनॉमस है, उनकी खुद की पावर्स हैं, खुद की गवर्नमेंट है, हर चीज के लिए वो सेंट्रल गवर्नमेंट पर डिपेंडेंट नहीं है। तो ऐसे ये रीजनल ऑटोनॉमी चाह रहे हैं तमिल डोमिनेटेड रीजन्स के लिए। ठीक, और क्या चाह रहे हैं, equal opportunity in securing education and jobs. ठीक, ये इनकी तीन डिमांड्स थी। लेकिन आपको लगता है क्या कि जो सिन्हलीज गवर्नमेंट है वो इनकी इन डिमांड्स को मानेगी, खासतौर से ये जो रीजनल ऑटोनॉमी वाली डिमांड है? बिल्कुल नहीं। बार बार ये रीजनल ऑटोनॉमी की डिमांड की जा रही है और श्रीलंका में जो गवर्नमेंट है वो बार बार इनकी डिमांड को, खासतौर से ये जो ऑटोनॉमी की जो डिमांड है उसको रिपीटेडली रिपीटेडली डिनाई कर रही है, बार बार मना कर दे रहे हैं। अब जब इनको रीजनल ऑटोनॉमी नहीं मिल रही है तो कॉन्फ्लिक्ट्स बढ़ गए और 1980s में ये कॉन्फ्लिक्ट्स जो हैं ये बहुत ज़्यादा बढ़ गए, इतने बढ़ गए कि अब ये ऑटोनॉमी की डिमांड नहीं कर रहे, ये तमिल एलम, तमिल एलम, एलम का मतलब क्या होता है यहाँ पर स्टेट, और यहाँ स्टेट किस चीज़ के लिए यूज कर रहे हैं, कंट्री के लिए, नेशन के लिए, है ना।
ठीक है, यहाँ पर एलम या सॉरी स्टेट वर्ड, क्योंकि याद रखिएगा जनरली स्टेट वर्ड को हम यूज करते हैं गवर्नमेंट से कंट्री को सेपरेट बताने के लिए, नेशन को सेपरेट बताने के लिए। यहाँ तमिल एलम, तमिल नेशन की बात कर रहे हैं, तमिल गवर्नमेंट की बात नहीं कर रहे हैं अपन, है ना। तो तमिल नेशन की बात कर रहे हैं, तो डिमांड देखो एक रीजनल ऑटोनॉमी से तमिल एलम की डिमांड पर आ गए, इंडिपेंडेंस की डिमांड पर आ गए, कॉन्फ्लिक्ट बढ़ता चला गया। अब ये कॉन्फ्लिक्ट और ज्यादा बढ़ता चला जा रहा है और वाइड स्प्रेड हो गया और काय में कन्वर्ट हो गया, सिविल वॉर में। अब ये जो सिविल वॉर हुई ये बहुत ही टेरिबल थी, बहुत टेरिबल सेटबैक हुआ, बहुत सारी चीजों में नुकसान हुआ, सोशली, कल्चरली और इकोनॉमिकली जो लोगों की जो लाइफ थी इसमें बहुत ज़्यादा इफेक्ट हुआ। श्रीलंका में बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हुआ। हालांकि ये जो सिविल वॉर थी ये फाइनली 2009 में ख़त्म हो गई, लेकिन आप देखिए कितना लंबा चला, 1980s में ये सब स्टार्ट हुआ और 2009 में ख़त्म हुआ। लगभग 30 इयर्स हम कह सकते हैं कि 30 सालों तक श्रीलंका में कंडीशन अच्छी नहीं थी। ठीक, तो ये सिविल वॉर हुई। तो यहां पर हमने ये देखा कि कैसे श्रीलंका में मेजॉरिटेरियनिज्म प्रैक्टिस किया जा रहा है। मेजॉरिटेरियनिज्म है भाई श्रीलंका में। ठीक, अब हम बात करते हैं बेल्जियम की। बेल्जियम में जैसे हमने श्रीलंका में देखा ना कि मेजॉरिटेरियनिज्म था, यहां पर क्या है, एकोमोडेशन। एकोमोडेशन मतलब क्या है, यहां पर ऐसी पॉलिसीज बनाई जा रही हैं जिससे कि लोग साथ में मिलकर रह सकें। क्यों ऐसा किया गया? देखो अब यहां पर एक क्वेश्चन ये आता है, what was the different path that leaders of Belgium chose as compare to the leaders of Sri Lanka. तो क्या है वो डिफरेंट पाथ? सबसे पहली चीज जो डिफरेंट पाथ है, इन्होंने रिकॉग्नाइज किया। किस चीज को रिकॉग्नाइज किया? डिफरेंसेस को। इन्होंने ये रिकॉग्नाइज किया कि हम बेल्जियम में जो भी लोग रह रहे हैं, डच हैं, फ्रेंच हैं, जर्मन हैं, मतलब कि डिफरेंसेस हैं, कल्चरल डाइवर्सिटी है और डिफरेंसेस हैं। श्रीलंका में उन्होंने ये रिकॉग्नाइज नहीं किया। श्रीलंका में क्या कह रहे हैं, हम सब तमिल, हम सब श्रीलंकन्स हैं। अब जब हम सब श्रीलंकन्स हैं तो सब सिन्हलीज लैंग्वेज में बात करें, सब बुद्धिज्म को फॉलो करें। उन्होंने कल्चरल डाइवर्सिटी को और डिफरेंसेस को रिकॉग्नाइज नहीं किया। रिकॉग्निशन बहुत ज़रूरी है भाई, यदि ये रिकॉग्निशन नहीं होगा तो कंट्री में लोग साथ में नहीं रह सकते। अब जब इन्होंने ये रिकॉग्नाइज कर लिया कि डिफरेंसेस हैं, तो ये रिकॉग्नाइज करने के कारण अब इन्होंने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में चार बार चेंज किया 1970 से 1993 के बीच में चार बार चेंजेस किया। क्यों चार बार चेंजेस किया? ताकि ये ऐसी पॉलिसीज बना सकें जिसके कारण सारे डिफरेंट ग्रुप्स मिलकर एक कंट्री में रह सकें, यानी एकोमोडेशन हो जाएगा, है ना। तो अब जो भी चेंजेस किए गए उन चेंजेस को ही हम क्या कहेंगे, एकोमोडेटिव पॉलिसीज, जिनके कारण बेल्जियम में सारे डिफरेंट एथनिक ग्रुप्स मिलकर एक साथ रह पा रहे हैं। ठीक है, तो भाई कौन-कौन से डिफरेंट एलिमेंट्स हैं बेल्जियम मॉडल के? बेल्जियम मॉडल हम किसे कह रहे हैं? बेल्जियम मॉडल का मतलब क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन में वो जो अमेंडमेंट्स किए गए ना, उन्हीं अमेंडमेंट्स को हम कहते हैं बेल्जियम मॉडल। लेकिन ध्यान से सुनिएगा, हम सारी चीजें नहीं पढ़ सकते, उन बहुत सारे चेंजेस में से कुछ चार इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम यहाँ पढ़ने वाले हैं बेल्जियम मॉडल के। ठीक है, यानी कि बेल्जियम में जो अकोमोडेटिव पॉलिसीज फॉलो की गई, अब हम वो अकोमोडेटिव पॉलिसीज पढ़ने वाले हैं। सबसे पहली क्या है उसमें से, ये कह रहे हैं कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो बनेगी बेल्जियम की, उसमें फ्रेंच और डच मिनिस्टर्स का नंबर इक्वल रहेगा, है ना। तो कॉन्स्टिट्यूशन में क्या बोल दिया गया, number of Dutch and French speaking ministers shall be equal in the central government. ठीक है, इक्वलिटी आ गई। लेकिन सिर्फ नंबर इक्वल हो जाना काफी नहीं है। जनरल लॉ के केस में तो ठीक है भाई चलेगा, लेकिन स्पेशल लॉ, देखो स्पेशल लॉ क्या होता है, ये हर एक कंट्री में डिफाइन किया जाता है। इंडिया के केस में स्पेशल लॉ क्या है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में डिफाइंड है, वैसे ही बेल्जियम के केस में स्पेशल लॉ किसे कहेंगे वो बेल्जियम के कॉन्स्टिट्यूशन में डिफाइंड है। लेकिन याद क्या रखना है, ये कह रहे हैं कि स्पेशल लॉ को यदि पार्लियामेंट में पास करना है, बेल्जियम की पार्लियामेंट में यदि पास करना है, तो सिंपल मेजॉरिटी से काम नहीं चलेगा। क्या चाहिए उनको, majority from the members of both linguistic groups, each linguistic group, है ना, हर एक लिंग्विस्टिक ग्रुप से मेजॉरिटी चाहिए, यानी कि फ्रेंच से भी मेजॉरिटी चाहिए और डच से भी मेजॉरिटी चाहिए। ऐसा नहीं चलेगा कि मान लीजिए फॉर एग्जांपल हम यहां पर लेते हैं कि टोटल नंबर ऑफ मिनिस्टर्स है 100, ठीक है, इसमें से हम जानते हैं कि 50 जो है वो फ्रेंच होंगे और 50 जो है वो डच होंगे, ठीक है। अब सिंपल लॉ है, सिंपल मेजॉरिटी इसमें 100 के हिसाब से देखा जाए तो 51 सिंपल मेजॉरिटी होती है। सिंपल लॉ में इनमें से मिलाकर 50 आ जाएं, 51 आ जाएं, कैसे भी, है ना। मान लीजिए यदि हम सिंपल मेजॉरिटी की बात करते हैं और यहां से हम ये देखते हैं कि 29 फ्रेंच से आ जाते हैं, ठीक है, और 23 डच से आ जाते हैं, तो टोटल नंबर ऑफ आप देखोगे 52 हो गया, मतलब कि मेजॉरिटी आ गई। ऐसे में सिंपल लॉ पास हो जाएगा, लेकिन इसमें स्पेशल लॉ पास नहीं होगा, क्योंकि यहां पर देखो दोनों ग्रुप से मेजॉरिटी चाहिए थी, यहां से भी मेजॉरिटी चाहिए, यहां से भी चाहिए, तो इस केस में मेजॉरिटी होगी 26, इस केस में मेजॉरिटी होगी 26, लेकिन यहां पर हम देख रहे हैं 26 से कम है तो स्पेशल लॉ पास नहीं होगा। ठीक है, क्लियर है ये चीज। तो पहली चीज क्या करी इन्होंने बेल्जियम में, क्या चेंज किया, इन्होंने कहा कि सेंट्रल गवर्नमेंट में number of French and Dutch ministers equal होगा और स्पेशल लॉ के केस में दोनों ग्रुप से मेजॉरिटी चाहिए होगी, तब वो स्पेशल लॉ पास होगा, अदरवाइज नहीं। ठीक, दूसरा पॉइंट आते हैं स्टेट गवर्नमेंट से रिलेटेड। स्टेट गवर्नमेंट पहले सबऑर्डिनेट थी, भाई पहले भी स्टेट गवर्नमेंट थी, हमने देखा डिफरेंट रीजन्स थे बेल्जियम में, है ना, तो पहले भी स्टेट गवर्नमेंट्स थी, लेकिन अब क्या हुआ, पहले स्टेट गवर्नमेंट के पास पावर्स नहीं थी, मतलब वो सबऑर्डिनेट थी सेंट्रल गवर्नमेंट के, लेकिन अब बहुत सारी पावर्स सेंट्रल गवर्नमेंट से लेके स्टेट गवर्नमेंट को दे दी गई ताकि वो सबऑर्डिनेट ना रहें, है ना। तो many powers of the central government have been taken and given to the state governments of the two regions of the country, है ना, Flemish region and Wallonia region. ठीक, ऐसा क्यों किया गया? ताकि स्टेट्स सबऑर्डिनेट ना रहें। ठीक है, रीजनल ऑटोनॉमी मिल गई इनको। ठीक, अब स्टेट सबऑर्डिनेट नहीं है। ठीक है, तीसरा जो है वो ब्रुसेल्स से रिलेटेड है पॉइंट। ब्रुसेल्स के लिए एक सेपरेट गवर्नमेंट बनाई गई और यहाँ पर भी सेम प्रोविजंस रखे गए जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट में, कि ब्रुसेल्स के लिए जो गवर्नमेंट बनेगी वहाँ पर भी number of French and Dutch ministers equal होगा। अब इस पॉइंट को और फर्स्ट पॉइंट को मिलाकर हम कंक्लूजन ले, ले सकते हैं कि कंट्री में डच लोगों ने फ्रेंच को इक्वालिटी दी, इसीलिए कैपिटल में फ्रेंच लोगों ने डच लोगों को इक्वालिटी दी। ठीक, तो यहाँ पर हमने कंक्लूजन भी निकाल लिया। क्या कंक्लूजन निकाल दिया? The French speaking people accepted equal representation in Brussels because Dutch speaking community has accepted equal representation in the central government. ठीक, बराबरी की बात है, एक ने दी बराबरी, दूसरे ने दी बराबरी, है ना, give respect and take respect वाला केस हो गया ये। ठीक है, फ्रेंच लोगों ने डच लोगों को रिस्पेक्ट दी, क्यों दी? क्योंकि डच लोगों ने कंट्री में फ्रेंच लोगों को रिस्पेक्ट दी, है ना, इक्वल रिप्रेजेंटेशन देना मतलब रिस्पेक्ट देना है यहाँ पर। ठीक है, और लास्ट जो है एक इंपॉर्टेंट पॉइंट वो है कम्युनिटी गवर्नमेंट। ये एक स्पेशल फीचर है यहाँ का। ये कह रहे हैं कि बेल्जियम में हर एक रीजन में एक कम्युनिटी गवर्नमेंट बनेगी। अभी हमने कहीं पर भी जर्मन्स के लिए कुछ नहीं देखा था, लेकिन अब देख रहे हैं जर्मन्स के लिए क्या कंडीशन है यहाँ पर कि भाई जर्मन्स की भी एक कम्युनिटी गवर्नमेंट होगी, फ्रेंच की भी एक कम्युनिटी गवर्नमेंट होगी और डच की भी एक कम्युनिटी गवर्नमेंट होगी। ठीक है, तीनों कम्युनिटीज की एक एक गवर्नमेंट, कम्युनिटी गवर्नमेंट होगी, लेकिन इस कम्युनिटी गवर्नमेंट के पास लिमिटेड पावर होंगी। ये सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट की तरह नहीं है।
इनके पास किन चीजों से रिलेटेड पावर है? Culture, education and language related issues of that particular community in that particular area. ठीक है, अब भले ही फ्रेंच पर्सन हो सकता है कि वो वलोनिया की जगह फ्लेमिश में रहने लगा हो, लेकिन वो फ्रेंच कम्युनिटी गवर्नमेंट के लिए वोट करेगा। भले ही एक डच पर्सन फ्लेमिश की जगह वलोनिया रीजन में रहने लगा हो, ठीक है, लेकिन वो डच कम्युनिटी गवर्नमेंट के लिए वोट करेगा। ठीक है, दोनों जगह पर है, है ना। फ्लेमिश में कौन रह रहे थे? डच, और वलोनिया रीजन में कौन रह रहे थे? फ्रेंच। ठीक है, तो यहाँ दोनों जगहों पर फ्रेंच कम्युनिटी गवर्नमेंट और डच कम्युनिटी गवर्नमेंट के इलेक्शंस होंगे, लेकिन हो सकता है लोग माइग्रेट हो गए हों, लेकिन वो जहाँ भी रह रहे हो कंट्री में, जब फ्रेंच कम्युनिटी गवर्नमेंट के लिए वोट होगा तो सारे फ्रेंच वोट करेंगे, डच के लिए होगा तो डच वोट करेंगे, और जर्मन कम्युनिटी गवर्नमेंट के लिए होगा तो सारे जर्मन्स वोट करेंगे। ठीक, तो ये चार मेन फीचर्स हैं बेल्जियम मॉडल के। ठीक है, अब इसका फायदा भी हुआ, बहुत सारे बेनिफिट्स भी हुए बेल्जियम मॉडल के। क्या फायदा हुआ? सबसे पहली चीज, जो सिविक स्ट्रिफ हो सकता था डिफरेंट कम्युनिटीज के बीच में, वो सिविक स्ट्रिफ नहीं हो पाया। दूसरा क्या, कंट्री का डिवीजन हो सकता था, किस चीज के बेसिस पर? लिंग्विस्टिक बेसिस पर। देखो लैंग्वेज कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। लिंग्विस्टिक बेसिस पर कंट्री का डिवीजन हो सकता था, लेकिन जब पावर शेयर की तो वो डिवीजन नहीं हुआ। अब इन दोनों चीजों के कारण, ये फायदे हैं बेल्जियम मॉडल के, है ना, इन दोनों चीजों के कारण बेल्जियम एक बहुत ही पीसफुल कंट्री है, और ये इतनी पीसफुल है और इसकी इंपॉर्टेंस और डेवलपमेंट इतना ज्यादा हुआ ना कि आगे चल के जब यूरोपियन यूनियन बनी तो यूरोपियन यूनियन का हेडक्वार्टर ब्रसेल्स में बनाया गया, जो कि बेल्जियम की कैपिटल है। ठीक, अब ये देखो दोनों कंट्रीज की स्टोरी हमने पढ़ ली। श्रीलंका में मेजॉरिटेरियनिज्म कैसे प्रैक्टिस किया जा रहा है और उसका रिजल्ट क्या हुआ वो भी देखा, और बेल्जियम में कैसे एकोमोडेटिव पॉलिसीज अपनाई गई और उसका रिजल्ट क्या हुआ हमने वो भी देखा। ठीक है, तो अब इन दोनों स्टोरीज से हम क्या सीखे, ये क्वेश्चन आएगा, क्या लर्न किया इन दोनों स्टोरीज से हमने? तो क्या लर्न किया, सबसे पहले बात करते हैं बेल्जियम की। बेल्जियम से क्या सीखे कि कंट्री की यूनिटी कब पॉसिबल है, जब डिफरेंट ग्रुप्स की फीलिंग्स और उनके इंटरेस्ट की रिस्पेक्ट करें सब लोग। ठीक है, तो बेल्जियम से, बेल्जियम के लीडर्स से हम क्या रिक-, अ, क्या सीखते हैं कि unity of the country is possible only by respecting the feelings and interest of the different communities and regions.
डिफरेंट कम्युनिटीज एंड रीजन्स की बात कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि एक की या दो की कंट्री में, क्योंकि यहाँ तो हमने देखा कि भाई दो या तीन, दो या तीन लिंग्विस्टिक ग्रुप हैं, लेकिन इंडिया की बात करो तो इससे कई ज़्यादा हैं, है ना। तो सारे ग्रुप्स जितने भी रह रहे हैं डिफरेंट कम्युनिटीज और रीजन्स के, क्या किस चीज़ की रिस्पेक्ट करनी है? फीलिंग्स एंड इंटरेस्ट की रिस्पेक्ट करनी है, तो जाके कंट्री की यूनिटी मेंटेन रहती है। यदि हम डिफरेंट ग्रुप्स के फीलिंग्स की, डिफरेंट ग्रुप्स के जो विशेज हैं या उनके इंटरेस्ट हैं उनकी हम रिस्पेक्ट नहीं करते तो कंट्री की यूनिटी मेंटेन नहीं रह सकती। तो बेल्जियम से क्या सीखा? यूनिटी कब पॉसिबल है, ठीक। लेकिन श्रीलंका से क्या सीखा? डोमिनेंस इंपोज कर रहे हैं अपनी ज़बरदस्ती, है ना। तो यदि कोई एक कम्युनिटी अपनी डोमिनेंस इंपोज करने की कोशिश करती है किसी दूसरी कम्युनिटी पर, तो कंट्री की यूनिटी जो है वो खत्म हो सकती है। It can undermine the unity of the country. Clear है ये? ठीक। तो ये क्या सीखा हमने दो स्टोरीज से, यहाँ पर हमने देखा, देखो दोनों जगह हमने देखा कि दोनों डेमोक्रेसीज हैं, श्रीलंका भी डेमोक्रेसी है, बेल्जियम भी डेमोक्रेसी है, लेकिन दोनों ही डेमोक्रेसीज ने power sharing के कॉन्सेप्ट को डिफरेंट तरीके से डील किया। बेल्जियम ने डिफरेंसेस को रिकॉग्नाइज किया, पावर शेयर की, और उससे हमें समझ में आया कि यूनिटी तभी पॉसिबल है जब डिफरेंट कम्युनिटीज के फीलिंग्स और इंटरेस्ट की रिस्पेक्ट की जाएगी, ठीक है। और श्रीलंका से हमने क्या सीखा कि जब कोई एक कम्युनिटी बाकी की कम्युनिटीज पर अपनी will impose करने की कोशिश की है, so it can undermine the unity of the country. ये दोनों स्टोरीज से हमने सीखा। तो इन दोनों स्टोरीज को पढ़कर अब हम कुछ समझ में आ रहा है कि हाँ power sharing होनी चाहिए। तो ये दोनों स्टोरीज के कंक्लूजन को हम एक रीजन मान सकते हैं power sharing का, लेकिन power sharing के और भी रीजंस होते हैं। क्यों जरूरी है power sharing, ये क्वेश्चन अभी खत्म नहीं हुआ है, ठीक है। तो इस power sharing के दो रीजंस और हमारे दिमाग में आते हैं, वो क्या हैं? Prudential reason of power sharing and moral reasons of power sharing. पहले जरा इन वर्ड्स को समझ लेते हैं, प्रूडेंशियल एंड मॉरल। प्रूडेंशियल का मतलब क्या होता है? बेस्ड ऑन कैलकुलेशंस, ठीक है। प्रूडेंशियल का मतलब है कैलकुलेशंस, लेकिन याद रखना कैलकुलेशन में सिर्फ पॉजिटिव या पॉजिटिव पॉजिटिव नहीं होता है, नेगेटिव भी होता है, यानी गेन्स एंड लॉसेस दोनों का कैलकुलेशन, केयरफुल कैलकुलेशन करना होता है। मतलब power sharing के क्या फायदे हैं और पावर शेयर ना करने के क्या नुकसान हैं। जब हम ये दोनों चीजें बताते हैं तो क्या कहलाते हैं? Prudential reasons of power sharing, ठीक। एंड मॉरल, मॉरल का मतलब क्या है?
What is right and what is wrong, सही क्या है गलत क्या है। अब हम ये डेमोक्रेसीज के बेसिस पर बोलते हैं, डेमोक्रेसी के प्रिंसिपल्स बता देंगे एक तरीके से यहां पर, है ना। तो डेमोक्रेसी के जो बेसिक प्रिंसिपल्स हैं वही पावर शेयर करने के मॉरल रीजंस हैं। ठीक, तो आइए एक एक करके हम ये दोनों रीजंस समझते हैं कि power sharing डिजायरेबल क्यों है। तो सबसे पहले आते हैं हम प्रूडेंशियल रीजंस पर, यानी कि हमें क्या करना है, हमें फायदा क्या है और नुकसान क्या है ये बताना है। यदि हम पावर शेयर करेंगे तो क्या फायदा है और पावर शेयर नहीं करेंगे तो क्या नुकसान है। ठीक, तो सबसे पहला पावर शेयर करने का फायदा क्या होता है कि जो कॉन्फ्लिक्ट्स हो सकते हैं सोशल ग्रुप्स के बीच में, वो कॉन्फ्लिक्ट्स नहीं हो पाते हैं, है ना। तो power sharing किस चीज में हेल्प करती है? It helps to reduce, helps to reduce the possibility of conflict between different social groups. ठीक, अब यही जो कॉन्फ्लिक्ट्स है ना, ये काय में कन्वर्ट हो जाते हैं? वायलेंस में। और उस वायलेंस के कारण क्या होता है? पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आती है। तो जब हम पावर शेयर करते हैं तो ना कॉन्फ्लिक्ट होते हैं, कॉन्फ्लिक्ट नहीं होते तो वायलेंस नहीं होता, वायलेंस नहीं होता तो स्टेबिलिटी ऑफ पॉलिटिकल ऑर्डर। तो सेकंड पॉइंट मिल गया प्रूडेंशियल रीजन में क्या, कि power sharing is good because it helps to ensure stability of political order. ठीक है, दो फायदे हो गए। अब नुकसान की बात करते हैं। नुकसान क्या होगा? पावर शेयर यदि हम नहीं करते हैं तो अभी हमने श्रीलंका का केस देखा, it can undermine the unity of the country. ठीक है, देश की एकता को खतरा हो सकता है। और क्यों होता है उसको भी हमने कैलकुलेट करके बताया कि जब पावर शेयर नहीं कर रहे तो जो मेजॉरिटी ग्रुप है वो टायरेंट हो जाता है, अत्याचारी हो जाता है। अब ऐसा होगा तो ये टायरेनी से क्या होता है, क्योंकि जब भी पावर शेयर नहीं हो रही तो टायरेनी होगी, और टायरेनी होगी तो क्या होगा, उसमें लोगों को लगता है कि सिर्फ माइनॉरिटी को नुकसान होगा। ऐसा नहीं है। जब टायरेनी होती है, जब मेजॉरिटी ग्रुप टायरेंट हो जाता है तो उससे सिर्फ माइनॉरिटी को नुकसान नहीं होता, मेजॉरिटी को भी नुकसान होता है। ठीक है, तो हमारा फोर्थ रीजन क्या होगा, tyranny of the majority is not just oppressive for the minority, it brings ruins to the majority as well. Sri Lanka इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। यदि मान लीजिए यही क्वेश्चन के फॉर्म में दे दिया जाए आपको कि जस्टिफाई द स्टेटमेंट, तो आप श्रीलंका का एग्जाम्पल बताकर आप ये जस्टिफाई कर सकते हैं कि tyranny of the majority is not just oppressive for the minority, it brings ruins to the majority as well. कैसे भाई? जब सिविल वॉर हुआ तो सिविल वॉर के कारण सिर्फ तमिल्स नहीं मारे गए, बहुत सारे सिन्हलीज भी मारे गए और बहुत सारे लोगों को तो कंट्री छोड़कर ही जाना पड़ा, दूसरी कंट्रीज में रेफ्यूज लेना पड़ा और वहां पर रेफ्यूजीज की तरह उनको रहना पड़ा। क्लियर है ये चीज? तो ये क्या हो गए हमारे prudential reason of power sharing, यानी बेस्ड ऑन कैलकुलेशंस। ठीक है, अब हमें क्या करना है, क्या पढ़ना है? Moral reasons of power sharing. तो आ जाते हैं भाई moral reasons of power sharing पर। क्या है moral reasons of power sharing? सबसे पहला स्पिरिट ऑफ डेमोक्रेसी। ठीक है, आत्मा है power sharing डेमोक्रेसी की आत्मा है, यानी कि power sharing नहीं है तो डेमोक्रेसी नहीं है। तो देखो ये क्या हुआ, what is wrong and what is right. तो यहां देखो भैया, हम प्रिंसिपल्स ही तो बता रहे हैं डेमोक्रेसी के, तो डेमोक्रेसी के जो प्रिंसिपल्स हैं वही मॉरल रीजंस हैं power sharing के। तो पहला प्रिंसिपल मैंने बता दिया ये कि भाई डेमोक्रेसी की आत्मा है power sharing, यदि power sharing नहीं है तो डेमोक्रेसी नहीं है, because power sharing is one of the basic principles of democracy. ठीक, फिर क्या हुआ, अब डेमोक्रेसी में भाई होता क्या है, लोग अपने रिप्रेजेंटेटिव्स चुनते हैं और वो रिप्रेजेंटेटिव्स हम पर रूल करते हैं, है ना। तो जिनको हमने चुना रूल करने के लिए, हमने चुना ना, तो हमने पावर दी है, तो हमारे साथ पावर शेयर होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए। तो डेमोक्रेसी का बेसिक प्रिंसिपल क्या है कि जिन लोगों ने पावर दी है और जिन लोगों के ऊपर उस पावर को एक्सरसाइज किया जाना है और जिन लोगों को उन, उस इफेक्ट के साथ रहना है, वो सब कौन है? हम सिटीजन्स हैं, तो हमारे साथ पावर शेयर होनी चाहिए। So power must be shared with those, ठीक है, power democratic rule involves sharing power with those affected by its exercise. यहां इट्स का मतलब क्या है? पावर, है ना। पावर एक्सरसाइज करने से जिसके ऊपर इफेक्ट हो रहा है, कौन है वो? हम हैं। अफेक्ट किसके ऊपर होगा? हमारे ऊपर होगा। तो इसलिए क्या बोला, it involves sharing power with those affected by its exercise and who have to live with its effects. हमारे ऊपर इस पावर को एक्सरसाइज किया जा रहा है, उसका जो भी इफेक्ट होगा उसके साथ रहना भी हमें है, इसीलिए हमारे साथ पावर शेयर होनी चाहिए। ये डेमोक्रेसी का एक प्रिंसिपल है और यही मॉरल रीजन है power sharing का। ठीक है, अब इसके बाद एक और रीजन क्या मिल जाता है भाई, जिनको जिन्होंने चुना तुम्हें रूलर बनाया, उनसे कंसल्ट तो करो कि उनको किस तरीके से गवर्न किया जाए। तो फोर्थ रीजन क्या मिल जाता है, पीपल हैव द राइट, ये हमारा अधिकार है डेमोक्रेसी में, people have a right to be consulted how they they are to be governed.
ठीक है ना। ये power sharing का एक प्रिंसिपल है, ये डेमोक्रेसी का एक बेसिक प्रिंसिपल है, इसीलिए power sharing का मॉरल रीजन है। ठीक है, और डेमोक्रेसी में एक लीगल गवर्नमेंट, लेजिटिमेट या एक्सेप्टेड बाय पीपल, लीगल, ये सारे इसके मीनिंग होते हैं कि एक लेजिटिमेट गवर्नमेंट कौन सी होती है, जहाँ लोग पार्टिसिपेशन के थ्रू अपना शेयर गेन करते हैं गवर्नमेंट में, है ना। तो यही तो होता है power sharing. इसीलिए हम कह रहे हैं a legitimate government is one where citizens acquire stake, मतलब कि अपना share, citizens acquire stake in the system through participation. तो कब होगा पार्टिसिपेशन? जब हमारे साथ पावर शेयर की जाएगी। पावर शेयर हो रही है तो पार्टिसिपेशन होगा। तो ये क्या हो गए? Moral reasons of power sharing. ठीक है, अब क्या क्वेश्चन आता है कि power sharing कैसे की जा सकती है, डिफरेंट फॉर्म्स, लेकिन क्या हमेशा से पावर शेयर की जा रही है? डेमोक्रेसी में तो हम देख रहे हैं कि पावर शेयर हो रही है, है ना। डेमोक्रेसी में हमको दिख रहा है कि पावर शेयर हो रही है, लेकिन ये हमेशा से नहीं की जाती थी। ये power sharing का कॉन्सेप्ट कैसे आया? It came in opposition to the concept of undivided political power. अब ये क्या होता था अनडिवाइडेड पॉलिटिकल पावर? हम जानते हैं भाई, पहले महाराज राजा हुआ करता था, है ना, एम्परर, है ना, हमारे यहाँ सम्राट कहते थे, ठीक है। तो पावर कैसे शेयर होती थी पहले कि नहीं होती थी, इससे हम समझ सकते हैं। कैसे समझ सकते हैं? देखिए भाई, अनडिवाइडेड पॉलिटिकल पावर होती थी, कैसे होती थी? राजा के पास सारी पावर है, राजा जो बोलेगा वही होगा। पॉलिटिकल पावर एक व्यक्ति के पास है, डिवाइडेड है क्या? नहीं है। अनडिवाइडेड पॉलिटिकल पावर है ना। तो पहले क्या होता था? अनडिवाइडेड पॉलिटिकल पावर, लेकिन फिर धीरे धीरे डेमोक्रेसीज आई, power sharing का कॉन्सेप्ट आया। लेकिन एक क्वेश्चन और आता है, ये अनडिवाइडेड पॉलिटिकल पावर क्यों हुआ करती थी? लोगों ने एक ही व्यक्ति को सारी पावर दे रखी थी। देखो यहां पर भी लोगों ने दे रखी है, लोगों का माथा फिर गया तो राजा कुछ नहीं कर सकता, उसको तो हटना ही पड़ेगा, चाहे मोनार्की हो या कुछ भी हो, सारे लोग सड़कों पर उतर आएंगे तो लोगों की सुननी ही पड़ेगी। तो एक तरीके से ये कह सकते हैं कि राजा भी पावर में तभी तक है जब तक लोग शांत हैं, है ना। तो लोगों ने ही पावर दे रखी है, लोग मान रहे हैं कि राजा है, हमें इसकी सुननी है। तो क्यों? क्योंकि लोगों को यह लगता था कि यदि एक ही व्यक्ति के पास सारी पावर होगी, सेंट्रलाइज्ड होगी, तो डिसीजन लेना आसान होगा और इंप्लीमेंट करना भी आसान होगा, इसीलिए अनडिवाइडेड पॉलिटिकल पावर थी, ठीक है। लेकिन फिर डेमोक्रेसीज आई, डेमोक्रेसीज आई तो power sharing का कॉन्सेप्ट आया, सेल्फ गवर्नमेंट का कॉन्सेप्ट आया, क्योंकि डेमोक्रेसी का सबसे बेसिक प्रिंसिपल्स में से एक है सेल्फ गवर्नमेंट। तो डेमोक्रेसी में लोग अपने आप पर रूल करते हैं through the institution of self government.
ठीक है, अब क्वेश्चन क्या है, कैसे पावर शेयर की जा सकती है? तो बहुत सारे डिफरेंट फॉर्म्स हैं जो पावर, जिनसे पावर शेयर की जा सकती है, और वो सारे फॉर्म्स जो है ना वो इंडिया पर अप्लाई हो सकते हैं। कई सारे डिफरेंट power sharing अरेंजमेंट्स होते हैं, जैसे कि सबसे पहला क्या आता है, power sharing among different organs of the government, यानी कि लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी, इनके बीच में पावर शेयर कैसे होती है? भाई लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी में से सबसे ज्यादा पावरफुल कौन है? कई बार ये क्वेश्चन हमारे दिमाग में आता है, बहुत सारे लोग अलग-अलग आंसर करते हैं। कोई कहता है कि लेजिस्लेटिव ज्यादा पावरफुल है, कोई कहता है कि एग्जीक्यूटिव ज्यादा पावरफुल है, कोई कहता है जुडिशरी ज्यादा पावरफुल है। लेकिन डेमोक्रेसी में इन तीनों के साथ पावर शेयर होती है, इन तीनों में से कोई भी ज्यादा पावरफुल या कम पावरफुल नहीं है, तीनों इक्वली पावरफुल हैं, लेकिन तीनों के काम अलग-अलग हैं। ठीक है, तो यदि क्वेश्चन आया कि कौन ज्यादा पावरफुल है तो नो वन। क्यों? Because all three of them has equal but different powers. ठीक है, ये क्यों किया गया? System of checks and balance बनाने के लिए कि भाई कोई भी एक ऑर्गन जो है ना वो एक्सट्रीम पावर गेन करके कहीं गड़बड़ ना कर दे, ऐसा ना हो कि डिक्टेटरशिप आ जाए, इसीलिए तीनों को इक्वल पावर दी गई और, अ, साथ में उनके काम अलग-अलग कर दिए गए, है ना। लेकिन क्या कर रहे हैं, तीनों एक दूसरे को चेक कर रहे हैं, जिससे बैलेंस बना हुआ है। मतलब कि तीनों में से किसी एक ने भी अपनी पावर जबर जरूरत से ज्यादा एक्सरसाइज करने की कोशिश की तो बाकी दोनों मिलकर उसको रोक देंगे। फॉर एग्जाम्पल, यदि एग्जीक्यूटिव अपनी पावर एक्सरसाइज कर रहा है, वो जरूरत से ज्यादा एक्सरसाइज कर रहा है, तो जुडिशरी और लेजिस्लेटिव हैं उसको रोकने के लिए, या जुडिशरी ज्यादा पावर यूज कर रही है तो लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव हैं उसको रोकने के लिए, है ना। तो ये चेक्स है, एक दूसरे को चेक कर रहे हैं, जिससे हमारे यहाँ बैलेंस बना हुआ है, इसीलिए हम इसे system of checks and balance भी कहते हैं। ठीक है, दूसरा फॉर्म ऑफ power sharing क्या है? Between different organs, sorry different levels of the government. Different levels क्या होते हैं? Different levels, central government, state government, local government. ज्यादातर कंट्रीज में तो क्या होता है, सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट, क्योंकि वहाँ कंट्रीज में पॉपुलेशन भी ज्यादा नहीं है और एरिया भी ज्यादा नहीं है। लेकिन इंडिया में एरिया भी ज्यादा है, पॉपुलेशन भी बहुत ज्यादा है। इंडिया जैसी कंट्री में दो टीयर ऑफ गवर्नमेंट नहीं चलेंगे, है ना। तो सेंट्रल गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट है। अब सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट की पावर्स अलग-अलग हैं। सेंट्रल और स्टेट की पावर क्या है, ये कहां दिया होता है? कॉन्स्टिट्यूशन में दिया हुआ होता है। ठीक है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट भी है, स्टेट गवर्नमेंट भी है, दोनों की पावर्स अलग-अलग हैं और ये पावर्स कहां दी हुई हैं? कॉन्स्टिट्यूशन में। सेंट्रल गवर्नमेंट को कई जगह फेडरल गवर्नमेंट कहा जाता है और स्टेट गवर्नमेंट्स को फेडरल यूनिट्स कहा जाता है।
ठीक है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट है और दोनों की अलग-अलग पावर्स हैं। और ये पावर्स कहां पर दी हुई हैं? ये पावर्स दी हुई हैं कॉन्स्टिट्यूशन में। लेकिन इंडिया में क्या कहानी है? इंडिया में एक थर्ड लेवल ऑफ गवर्नमेंट भी है, लोकल गवर्नमेंट, क्योंकि इंडिया एक बहुत बड़ी कंट्री है और इसकी पावर भी कॉन्स्टिट्यूशन में दी हुई है। ठीक, फिर तीसरा form of government power sharing क्या आता है भाई? थर्ड फॉर्म है power sharing between different social groups. इसके एग्जाम्पल्स से हम समझते हैं कैसे डिफरेंट सोशल ग्रुप्स के साथ पावर शेयर करते हैं। इसमें एक एग्जाम्पल हमने अभी लिया, कम्युनिटी गवर्नमेंट इन बेल्जियम। तीन डिफरेंट सोशल ग्रुप्स थे और उनके साथ पावर शेयर करने के लिए कम्युनिटी गवर्नमेंट बनाई गई और कम्युनिटी गवर्नमेंट के पास उनके कल्चर और उनके लैंग्वेज से रिलेटेड पावर्स थी। ठीक है, कल्चर, लैंग्वेज एंड एजुकेशन से रिलेटेड पावर्स थी, है ना। तो ये क्यों किया गया? ताकि तीनों के साथ पावर शेयर की जा सके। या इंडिया की हम बात करें, इंडिया में रिजर्वेशन सिस्टम है। हमारे यहाँ लोकसभा में और विधानसभा में शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स के लिए सीट रिजर्व की गई हैं। क्यों की गई हैं? ताकि उनको भी गवर्नेंस में हिस्सा मिल सके, वो भी गवर्नमेंट का पार्ट बन सकें। यदि ऐसा नहीं करते तो हो सकता है कि वो जीत ही नहीं पाते और उनकी आवाज सरकार तक पहुंच ही नहीं पाती और उनका डेवलपमेंट नहीं हो पाता। तो डिफरेंट सोशल ग्रुप्स के साथ पावर शेयर की जा रही है हमारे यहां पर। एंड लास्ट आता है power sharing between different political parties, pressure groups and movements. ठीक है, power sharing कैसे की जाती है, पॉलिटिकल पार्टीज कैसे पावर शेयर करती हैं? देखो भाई, दो तरीके से पावर शेयर करती हैं पॉलिटिकल पार्टीज। एक, अलग टाइम पर अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज की गवर्नमेंट गवर्नमेंट होती है। कभी बीजेपी की गवर्नमेंट, कभी कांग्रेस की गवर्नमेंट, कभी जनता पार्टी की गवर्नमेंट, है ना। तो अलग अलग टाइम पर अलग अलग पार्टीज की गवर्नमेंट होती है, तो पॉलिटिकल पार्टीज पावर शेयर कर रही हैं कि नहीं? ठीक है, power is hoarding between different political parties. ठीक, दूसरा तरीका क्या है जी, coalition गवर्नमेंट फॉर्म करती हैं। जब किसी को मेजॉरिटी नहीं मिलती तो वो डिफरेंट पार्टीज एक दूसरे को सपोर्ट करती हैं और गवर्नमेंट फॉर्म करती हैं। ठीक है, तो पॉलिटिकल पार्टीज पावर शेयर कर रही हैं दो तरीके से। किन दो तरीकों से पावर शेयर कर रही हैं ये? एक, अलग अलग टाइम पर अलग अलग पार्टी गवर्नमेंट फॉर्म करती है, या दूसरा कोलिजन गवर्नमेंट। दूसरा है प्रेशर ग्रुप्स। प्रेशर ग्रुप्स क्या होते हैं भाई? सब बना लेते हैं अपने, जैसे कि इंजीनियर्स ने अपना बना लिया, डॉक्टर्स ने अपना बना लिया, टीचर्स ने अपना बना लिया, और ये आंदोलन चलाते हैं, मूवमेंट्स चलाते हैं, है ना। अब ये कैसे प्रेशराइज करते हैं? डिमांड्स रखते हैं सरकार के सामने कि हमारी ये डिमांड्स फुलफिल करो, नहीं तो हम स्ट्राइक पे चले जाएंगे, काम नहीं करेंगे। और कई बार काम बंद कर देते हैं, बैंक ऑफिसर्स बंद कर देते हैं, इंजीनियर्स काम करना बंद कर देते हैं। तो ये मूव जो जो प्रेशर ग्रुप्स हैं ये प्रेशराइज कर रहे हैं, इसीलिए प्रेशर ग्रुप कर, कह रहे हैं इनको अपन, है ना। तो प्रेशर ग्रुप्स भी क्या कर रहे हैं? पावर शेयर कर रहे हैं। एंड मूवमेंट्स क्या होते हैं? ये स्पॉन्टेनियस होते हैं, अचानक से चालू होते हैं।
मतलब इसमें कोई ऐसा नहीं कि पहले से बहुत प्लानिंग होती है, ये अचानक से चालू हो जाते हैं, इसमें कोई प्लानिंग नहीं होती, कोई इनिशियली कोई लीडर्स नहीं होते, अचानक से किसी ने कोई छोटा सा इनिशिएटिव लिया और उससे लोग सड़कों पर उतर आए, गवर्नमेंट को प्रेशराइज कर रहे हैं और गवर्नमेंट को इनकी डिमांड सुननी होती है, माननी पड़ती है कई बार, और जब वो ऐसा करती है गवर्नमेंट तो वो पावर शेयर कर रही है। ठीक है, तो these are the different forms of power sharing. तो यहां पर हमने समझा कि कैसे पावर शेयर की जा सकती है। ठीक है, तो यहां पर हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होता है। आपको ये चैप्टर कैसा लगा, इस वीडियो में आपको ये चैप्टर समझ में आया कि नहीं आया, आप हमारे कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं। और इन सारे कोर्सेज के डिटेल्ड वीडियोस के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। Thank you.